Pbren-M 75 capsule, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको हिंदी में दी जाएगी। कैसे आपको इसका dose लेना चाहिए, कितना दिन लेना चाहिए, किस तरह की समस्या में लेना चाहिए, कैसे बेनिफिट करता है और क्या साइड इफेक्ट देखने को आते हैं जब इसे लेना स्टार्ट करते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं तो अंत तक बने रहें। तो पी ब्रेन जो एम सेवेंटी फाइव कैप्सूल है, इससे लारियन हेल्थ केयर द्वारा बनाया जाता है। इसका जो पैक है टेन कैप्सूल का वन स्ट्रिप, जिसकी कॉस्ट एक सौ पचपन रुपया है, जो मार्केट में ज़्यादा भी हो सकती है। इसके अंदर दो मॉलिक्यूल मिथाइलकोबालामाइन है और प्रीगैबलिन है। तो मिथाइलकोबालामाइन ये नर्व फाइबर को अच्छा रखता है, उसे रेजोनेट करता है, उसे जो कि डैमेज होने से प्रिवेंट करता है। और प्रीगैबलिन है ये जो कि जो नर्व में दर्द रहते हैं उससे कम करता है। तो अब बात करते हैं कि इसे कब दिया जाता है, क्या dose होता है। तो जब आपको नर्व से रिलेटेड दर्द रहता है, यानी न्यूरोपैथिक पेन रहता है, मोस्टली अगर आपको कहीं जैसे सीट वगैरह में मार लग गई है जिसकी वजह से आपके नर्व फ्रैक्चर हो गए हैं, यानी उसमें जैसे कि डिस्टर्बेंस आ गया है, नर्व फाइबर टूट गए हैं, तो जिसकी वजह से आपको दर्द हो रहा है, या जैसे कि अगर आपको डायबिटिक पेशेंट है आप, और जैसे कि आप उसमें आपका हाई शुगर लेवल की वजह से आपका जो नर्व डैमेज हुआ था तो उस समय भी दिया जाता है। या जैसे कि किसी कारणवश आपके जो नर्व जो काफ़ी दर्द देते हैं, जिसमें नर्व फाइबर डैमेज हुए हैं, तब इसे दिया जाता है। जैसे कि स्पाइनल नर्व वगैरह आपको दर्द होता है, या जैसे कि आप बैठते उठते कहीं चलते फिरते हैं या कुछ टाइम तक बैठ जाते हैं तो आपके पाँव में झंझनाहट सी रहती है, हाथ में झंझनाहट सी रहती है, और जैसे नसों में आपको कहीं दर्द सा महसूस होता है तब इसे दिया जाता है। इसका जो dose रहता है मोस्टली ओडी dose रहता है, वंस डेली dose रहता है। अगर आपकी समस्या ज़्यादा है तो डॉक्टर इसे ज़्यादा दे सकते हैं। जिस तरह से डॉक्टर आपको इसे रिकमेंड करता है, आपकी समस्या को देख के, आपके नर्व पेन को देख के, आप उसे ज़रूर फॉलो करें। तो इसे चबाना नहीं है, क्रश नहीं करना, इसे ब्रेक नहीं करना है, डायरेक्ट पानी के साथ में आप उसे निगलना है। और इसका जो dose रहता है वो बताए डॉक्टर के अनुसार ही लें आप, और इसे बंद करने से पहले ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। और जैसे आप कोई dose मिस कर जा रहे हैं तो सिंगल dose फॉलो करें। अगर आप इसे लेना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर आप खुद से लेंगे तो आपको कुछ इस तरह के कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि आपको उल्टी आ सकती है, जी मचला सकता है, पेट में गैसेस बन सकते हैं, आपको थकावट सी मिस हो सकती है, और जैसे कि आपको बॉडी में अनवांटेड मोमेंट भी देखने को मिल सकते हैं, कमजोरी भी फील कर सकते हैं, तो आपको नींद भी ज़्यादा आ सकती है। ये सारे कॉमन साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो अगर आप चैनल और वीडियो पर पहली बार विजिट किए हैं, अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कर दीजिएगा। मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं और अपने आप को अपडेटेड रखना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिसकी मुझे काफ़ी हेल्प की हेल्प की ज़रूरत है। और आपका डाउट है डायरेक्ट में पूछ सकते हैं।